तो जल्दी से देख लेते हैं यह हमारा टेलिग्राम ग्रोप है जाए इसको जोइन करिए डिस्किप्शन में लिंक है 1.6 के सब्सक्राइबर है और किसी को प्लीज जोइन मत कर ले ना गलती से पहले ही बोल रहा हूँ डिस्किप्शन से जाओ यहाँ पर मौनिंग में मैंने आप लोगो निफ्टी और बैंक निफ्टी के इंपोर्टेंट लेवर्स बताए थे अगर आप नोटिस करोगे जाके इनको और फिर अपने चार्ट को देखोगे तो आपको समझ में आएगा अब मैंने आप लोग को आज दिये दो ट्रेड पहला ट्रेड का क्या हुआ सीन 10 बार पॉइंट निकला रिवर्स कर गया मार्केट मैंने आपको पहले भी बता के रखा यह चीज की स्केल्पिंग में आप 10-15 पॉइंट से जादे का SL नहीं ले सकते बस इतना ही SL लो काम चल जाएगा तो अगर कोई नहीं भी निकला माल दीजिए 44,840 के नीचे मैंने दिया था ट्रेड वो भी मैं समझाओंगा कि क्यों दिया था वापर थोड़ा लेट था because मैंने अपने मेंबर्स को पहले मैंने यहाँ पर ट्रेड दे दिया था फिर मुझे लगा कि और जा सकता है नीचे इसलिए मैंने आप लोग को दिया लेकिन जब मार्केट रिवर्स किया तो मैंने क्या किया आपको एक और ट्रेड दिया 45,050 के उपर जिदर हमको सीधा 100 points से उपर का ट्रेड देखने को मिला 45,050 जब मार्केट ने निकाला call side तो सीधा 100-800 points उपर गया वो भी आपको मैं बताऊंगा अब आज आते हैं आज के मेंबर्स के profit के उपर यहाँ देखी एक ही ट्रेड में फिन निफ्टी में 66,000 का profit that's it done for the day that is important कि आप अपना दिन खतम कर रहे हो क्या आप तीन वजे दिन खतम कर रहे हो या फिर आप अपना profit लेके बाहर हो जा रहे हो अगर आप तीन वजे कर रहे हो तो गलत है अगर आपने एक set limit बनाई कि मुझे इतना काम करने के बाद हट ज काम है जो अनोंने आज के दिन बनाया है ठीक है आप notice करिए कि profit कितना है और loss कितना है ठीक है यह देखिए यह हमारा बैंक निफ्टी का आज का बूम ट्रेड जिसमें 400 का premium 700 गया था अलकि इतना कोई hold नहीं किया obvious सी बात है जो एक भाई ने 100 points तक hold कि आप देख सकते हो यह यह बाई ने 385 पर बाई थी और आप देख सकते हो कि selling का हुई है और यह नए है market में सबसे important है यह कल join किये है मुझे और मुझे काफी बढ़िये लगा कि इन्होंने पकड़ के रखा आज 15 quantity से कर रहे है कल को 100-200 quantity से करेंग तो बड़ा profit बनेगा process यही रहने वाला है ठीक ह उसके बाद यह profit उसके बाद यह profit उसके बाद यह profit आप देखे जो भी trade है सब profit में closing है और इससे बड़िया बात आपकी क्या हो सकती है उसके बाद fin nifty का यह trade हमारा नहीं चला सिर्फ 10 point उपर गया और इसमें sell हिट हुआ इस ओके एक trade loss करने से दिन कराब नहीं होता वही मैं सबको समझाता हूँ अब आजाते हैं हम बात कर लेते हैं fin nifty के बारे में ठीक है आज का पूरा दिन था trendy upside के लिए मैंने आपको कल भी बताया था कि market में big move आ सकता है क्योंकि fin nifty की expire यह and why हमें देखने को मिला हमारा कल का यहाँ पर market close हुआ था मैंने आपको बोला था या तो आप इसके नीचे put side में trade लीजिए पहला target यह और side की तरह पहला target हमारा यह था दूसरा target हमारा यह था ठीक है यह वाला target लेकिन market ने क्या किया पहले target को निकाला just दूसरे target को पहले attempt में fulfill नहीं किया second attempt में fulfill किया अगर आपने कल की मेरी वीडियो नहीं देखी तो एक बार उसको देख लेना समझ में आ जाएगा कि अगर देखने को मिल रहा है एक trend line अब कल का क्या planning होगा वो मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं एक second दो मुझे एक second दो यहां पर trend line लगाने तो मुझे so अगर हम बात करें तो बहुती अच्छे level पर हमें देखने को मिल रहा है फिन nifty जिदर हमें वापस से बड़े moves देखने को मिल सकते हैं market के अंदर क्या करना है कैसे करना है कल की planning में आपको यहां पर बताने वाला हूँ so आप पहले तो यह देख लो this is a trend line जो की बार-बार market हमारा support लेता हुआ उपर जा रहा है बहुती बड़ी बात है दूसरा important point यह भी देख सकते हैं आप लोग ठीक है तीसरा important point this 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 support बाद में बना resistance resistance इधर भी support और फिर breakdown फिर resistance तो अब क्या होना चाहिए अब होना यह चाहिए कि हम इसको करें breakout देन करें एक छोटा सा pullback और उसके उपर हम यहाँ पे जाएंगे call side के लिए in fin nifty यह आपका plan है fin nifty में अब target क्या हो सकते हैं अगर हम उपर की तरफ निकलते हैं तो आपका पहला target होने वाला है 20,350-360 and दूसरा target आपका होने वाला है 20,500 के आज़ पास target बड़े हैं और यह कब निकल जाएगा almost almost 280 के आज़ पास निकल जाएगा उसके बाद आपको बड़िया target यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे यह वाले मैं इसको मार करके रख देता हूँ ताकि next time जब मैं यहाँ पर बात करूँ तो आपको पहले से पत करना है यह जो आपको level देखने को मिल रहा है ठीक है यानि कि जो आपका level है 20,120 का हम इसके नीचे जाएंगे put side में यहाँ पे हमारा trend line का भी breakdown आएगा और एक छोटा सा यहाँ पे भी pullback वगेरा कुछ देखने को आपको मिल जाएगा आपका पहला target छोटा रहने वाला है 20, 20,040 तक का और दूसरा target आपका रहेगा day low और तीसरा target आपका रहेगा कल का day low यानि कि 19,830 के आसपास हम बस इतनी सी simple strategy को follow करेंगे अगर market बनाएगा हम बनाएगे नहीं बनाएगा हम नहीं बनाएगे simple रखो पैसा जरूर बनेगा अपने आप में trust रखो नहीं होरा trust हमार like करो channel को subscribe करो telegram को join करो comment section में जो पूछना चाते हो मेरे से पूछ सकते हो thank you so much मिलते हैं आप लोगो bank nifty and nifty के वीडियो में